आज के इस वीडियो में मैं आप सभी को बताने वाला हूं umang app में account kaise banayen. दोस्तों, अगर आप भी इस्तेमाल करते हैं उमंग एप्लीकेशन और आप अपने उमंग एप्लीकेशन के अंदर अपना account क्रिएट करना चाहते हैं, लेकिन आपको मालूम नहीं है कि उमंग एप्लीकेशन के अंदर जो है आप अपना account kaise bana सकते हैं, तो इस वीडियो को आप ध्यान से देखिए। इस वीडियो में आप सभी को मैं इसी के बारे में बताने वाला हूँ। तो दोस्तों चलिए वीडियो शुरू करते हैं। उमंग एप्लीकेशन में account बनाना काफ़ी आसान है। चलिए मैं बताता हूं आप कैसे बनाइएगा। तो उमंग एप्लीकेशन में account बनाने के लिए सबसे पहले आपको उमंग एप्लीकेशन को प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लेना है और इंस्टॉल कर लेना है। इंस्टॉल करने के बाद आपको इसको डायरेक्ट ओपन कर लेना है और ओपन करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का जो है पेज देखने को मिल जाता है। यहाँ पर आपको जो है नीचे में एक नेक्स्ट वाला बटन दिखेगा, आपको इस नेक्स्ट वाले बटन पे क्लिक करना है। फिर से आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है और एक ऑप्शन देखने को मिलेगा लॉग इन इन साइन अप, आपको इस पे क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पर बोलेगा आपसे कि अपना मोबाइल नंबर डाले और यहाँ पे पिन डाले। तो यहाँ पर हम क्या करते हैं, अपना जो है मोबाइल नंबर को डाल देंगे और अपना पिन डाल लेंगे। अगर हमने इससे पहले कोई account बनाया है तब। अगर आप एक नया यूजर से और एक नया account बनाना चाहते हैं तो आप नीचे में जो है आप यहाँ पर क्लिक कर सकते हैं, रजिस्टर हेयर के बटन पे क्लिक करें और यहाँ पे क्लिक करने के बाद जो है आपको यहाँ पर मोबाइल नंबर डालना है, जिस भी मोबाइल नंबर से account क्रिएट करना चाहते हैं। तो चलिए आप अपना मोबाइल नंबर को एंटर करते हैं। मोबाइल नंबर को एंटर करने के बाद आपको जो है नीचे में एक बॉक्स दिखेगा, इस बॉक्स पे आपको टिक करना है। अगर इस पे टिक नहीं कीजिएगा तो आपका account रजिस्टर नहीं होगा। बस आपको यहाँ पे टिक करना है और रजिस्टर के बटन पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद जो है आपके नंबर पे ओटीपी कोड गिरेगा। उससे पहले बोलेगा परमिशन को अलाउ देने के लिए, तो आप जो है इसका नोटिफिकेशन आप अलाउ कर दीजिए इस प्रकार से और यहाँ पर ओटीपी आ जाएगा। तो इस ओटीपी कोड को आपको कॉपी कर लेना है और यहाँ पे जो है आपको इसको जो है पेस्ट कर देना है। तो चलिए अपना ओटीपी कोड को यहाँ पे फिलअप करते हैं। अब ओटीपी कोड फिलअप करने के बाद आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर लॉगिन सक्सेस आ चुका है। कभी-कभी दोस्तों यहाँ पर जो है आपका ओटीपी कोड नहीं लेगा जल्दी, तो आपको थोड़ा देर टाइम वेट करके फिर से दोबारा आपको डालना होगा, क्योंकि ये एप्लीकेशन जो है आपको पूरा भारत में चलता है, इसीलिए आपको जो है परमिशन को अलाउ देना है। यहाँ पर बोल रहा है कि enter your four digit pin, यानी आपको जो है अपना उमंग एप्लीकेशन का एक पिन सेट करना होगा ताकि आप जब भी लॉगिन करें तो आप अपना मोबाइल नंबर और अपना पिन को डालकर लॉगिन कर सकते हैं। यानी एक तरीके से जो है ये आपका एक पासवर्ड हो जाता है। तो हम चलिए अपना जो है पिन को यहाँ पर एंटर करते हैं। ऊपर वाले में अपना पिन को डालें, नीचे वाले में सेम पिन आपको डालना है। तो चलिए अपना डाल देते हैं। हमने क्या किया है, दोनों में पिन सेम डाल दिया है। आपको नेक्स्ट वाले बटन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद अब आपके सामने इस तरह का पेज आता है। अब यहाँ पर बोल रहा है कि अगर आप जो है यहाँ पे account नंबर ऐड करना चाहते हैं, यानी अपना जो है ईमेल एड्रेस को डालना चाहते हैं तो डाल सकते हैं, वरना आप स्किप पे क्लिक कर सकते हैं और आपका account बन के रेडी हो गया है। इस प्रकार से आप उमंग एप्लीकेशन के अंदर आप अपना account को क्रिएट कर सकते हैं। वीडियो कैसा लगा आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर से बताइएगा। वीडियो को लाइक करना, साथ ही इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।